हैं जी गाइस मैं हूँ आपका अपना अलविशादव और मैं सुबह उठा मैंने देखा कि कैसे कैसे न्यूस फैलरी है मेरे खिलाफ आल ओवर मीडिया में यह चीज हो रखिया है अलविशादव वरेस्ट हो गया है अलविशादव नशीले प्रदार्त के साथ ऐसे पकड़े यह सारी चीज है जो मेरे खिलाफ फैलरी हैं जितने भी आरोप मेरे उपर लगे हैं भाई सारे बेबुनियाद हैं सारे फेक हैं एक परसेंट भी इन में सच्चा ही नहीं है मैं पूरा सायोग करने के लिए तयार हूँ यूपी पुलिस के साथ और मैं रिक्वेस्ट करूँ लिक्रिपा करके जब तक आपके पास ठोस सबूत ना हो जाएं यूपी पुलिस के सामने आही गए एलविश यादव बड़े ही गुपचुप तरीके से नौईड़ा के सेक्टर 20 थाने पहुंचे इसके बाद पुलिस ने उन पर लगे तमाम आरोपों के सिलसले में तीन घंटे तक पूछताच करती रही उसके बाद उन्हें घर जाने दिया गया लेकिन साथ ही दुबारा हाजिर होने का नोटिस भी दे दिया गया है क्योंकि पुलिस अब इस केस के मुक्या आरोपी राहुल यादव के साथ बैठा कर एलविश यादव से फिर पूछताच करना चाहती है खबरों के मुदाबिक आधिरात के करीब अलविश यादव अपने साथ वकीलों की पूरी टीम के साथ सेक्टर बीस थाने पहुँचे थे इस दोरान अनोइडा पुलिस के डी सी पी और एसी पी रेंक के अधिकारियों ने उनसे सवाल जवाब किये इन में साब के जहर के सप्लाई और रेप पार्टी से जुड़े कई सवाल थे मसलन उनसे उनके वीडियो भी दिख रहे सापों इस केस के मुख्यारपी राहुल यादव से मुलाखात पार्टी में विदेशी लड़कियों के आने का जर्ये मेंनका गांधी के एंजियों से संपर्क उनके फोन पर हुई बाच्च्वी तादी के बारे में लगतार सवाल किये गए नौईडा पुलिस ने उनके कॉल लॉग और पिछली लोकेशन के बारे में जौनकारी हासिल करने के लिए उनके मुबाइल फोन से डेटा भी मांगा है फेमस यूटिवर अलविश यदव से पुलिस ने किये गए दस प्रमुक सवाल आपके खिलाफ जो आरोप लग रहे हैं उनके बारे में क्या कहना चाहूगे आप वीडियो में दिख रहे हिसाप कहां से आये थे वीडियो में दिख रहे हिसाप को लेकर कौन आया था आप उन सापों के साथ पोस क्यों दे रहे थे क्या आप राहुल यादव, टीटू नाथ, जैकरन, नारायन और रविनाथ को जानते हैं क्या इन पांचों लोगों से आपकी कभी मुलाकात हुई है आप राहुल यादव के संपरक में कैसे आई थे पार्टी में विदेशी लड़कियों को लेकर कौन आता है और क्या आप उनको जानते हैं क्या एंजियो के लोगों के कॉल आपके पास आई थी क्या आपने उनों लोगों को राहुल यादव का मुबाइल नमबर दिया था सोशल मीडिया के जरीए शोहरत की बुलंदी पर पहुंचे अलविश यादव का जिक्र इस केस में आने के बाद से ही संसनी मची है जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पिपल्स फौर आनिमल की एक टीम काफ़ी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को खबर मिली थी कि दिली एंसियार में कुछ ऐसी रेव पार्टीज भी होती हैं जों मिर्जादे नशे के लिए सांपों के जहर तक कास्तमाल करते हैं चुकि मामला बेहद संगीन था पी एफए ने इसे मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किया गया जिसके तहद एक स्टिंग ऑपरेशन किया गया इस वापरेशन में एक एजन्ट ने खुद को मशूर यूट्यूबर एलविश यादव का खासाद में बताया था एलविश यादव का नाम लेने के बाद वो किसी भी रेव पार्टी के लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तयार हो गया इतना ही नहीं एंजियो के कार्यकरताओं के बुलावे वो एजन्ट ना सिर्फ एक साथ अलग अलग किस्म के नौ सांपो को लेकर बलकि 20 एमल स्नेक वेमन यानि कि सांपो के जहर के साथ ही हाजिर हो गया यहीं साथ दिली अन्सियार में साथो के जहर से चलने वाले रेव पार्टी के एक अजीब और गरीब खेल का खुलासा हो गया हाला कि पुलिस के शिकंजे में आई राहुल यादव नाम के लड़के के घरवालों ने न सिर्फ अपने बेटे को बेकसूर बताया बलकि उनका कहना तो यहां तक है कि राहुल का दूर दूर तक ऐलविश यादव से भी कोई नाता नहीं है फिलाल नौिडा पुलिस इस बात को ही वेरिफाई करने के कोशिश कर रही है कि आखिर एलविश यादव को लेकर की जा रही इन बातों में कितनी सचाई है और कितनी नहीं वैसे तो पहले जब यह मामला सामने आथा तो बताया गया था कि अलविश यादव ऐसी रेप पार्टी के रैकेट से जुड़े हैं जिसमें साप और उनके जहर का इस्तमाल होता है लेकिन मामले का खुलासा हुआ तो पता चला कि अलविश के बारे में कोई और ही ऐसी रेप पार्टी इस उसमें सामपू और उसके जहर के इस्तमाल के बारे में बात्चूइट कर रहा था यानि इस लिहाज से देखे तो एलविश को इन दोनों के बीच हो रही बाच्छीट के बारे में कुछ भी पता नहीं और नहीं उनसे किसी ने सीधे तोर पर कोई बाच्छीट की थी लेकिन जो भी फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जाच कर रही है साथी साथ कुछ बयान देदिस से पहले कई बार सोच रही है भी रिपोर्ट पंजाब के सुटी भी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए